हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग। कैसे हो आप सब? आज की तारीख है 27 जनवरी 2024। आज के करंट अफेयर क्वेश्चन और लल्लन टॉप प्रश्नों में आप सभी का स्वागत है। यह current affair question Kumar Gaurav sir के करंट अफेयर से लिया गया है। बस आप सभी से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो को पूरा देखें। हम वीडियो को 15 से 20 मिनट में पूरी तरह से कंप्लीट कर लेंगे, साथ में व्याख्या और उसके साथ आपका लल्लन टॉप प्रश्न भी रहेगा। तो बस आप सभी को इतना करना है कि वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करना है। तो चलिए शुरू करते हैं आज के पहले करंट अफेयर क्वेश्चन, जो कि दैनिक समसामयिक सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए अति महत्वपूर्ण प्रश्न है। पहला प्रश्न है हमारा, हाल ही में वैश्विक आर्थिक संभावना रिपोर्ट किसने जारी किया है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा विश्व बैंक ने वैश्विक आर्थिक संभावना रिपोर्ट जारी किया है। इसके बारे में व्याख्या देखते हैं। तो वैश्विक आर्थिक संभावना रिपोर्ट किसने जारी किया है? विश्व बैंक यानी वर्ल्ड बैंक। इसमें बताया गया है कि 2024 में वैश्विक आर्थिक गिरावट जो है पिछले 30 वर्षों में न्यूनतम रहेगी। तो 2024 में पिछले 30 वर्षों की सबसे ज़्यादा गिरावट देखी जाएगी। इसमें ग्रोथ रेट कितना बताया गया है? इसमें ग्रोथ रेट बताया गया है 2.4% वृद्धि दर, इसमें ग्रोथ रेट बताया गया है। अगर बात करें विश्व बैंक का हेडक्वार्टर कहाँ है, तो यह वाशिंगटन डीसी में है। वर्तमान में विश्व बैंक के हेड कौन है? तो अजय बंगा साहब हैं। विश्व बैंक को आईबीआरडी बैंक भी कहा जाता है। अब ऑप्शन में कुछ और महत्वपूर्ण संस्था दी गई हैं, उसके बारे में देख लेते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम यानी विश्व आर्थिक मंच, इसकी स्थापना कब हुई थी? तो 1971 में हुआ था। और डब्ल्यू ई एफ का हेडक्वार्टर कहाँ है? जिनेवा में। और इसके भी हाल ही में बैठक कहाँ हुई है? दावोस स्विट्जरलैंड में। नेक्स्ट है I am F अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? तो ये भी वाशिंगटन डीसी में है। इसमें नवीनतम देश यानी एक सौ नब्बेवां देश कौन सा शामिल हुआ है? तो एंडोरा शामिल हुआ है। नेक्स्ट है डब्ल्यू टी ओ विश्व व्यापार संगठन यानी वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, इसकी स्थापना हुई थी 1 जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे को। और डब्ल्यू टी ओ का मुख्यालय कहाँ है? जिनेवा में। एक और याद करेंगे, I am F और विश्व बैंक को जुड़वा बहन भी कहते हैं। तो किन संस्थाओं को जुड़वा बहन कहते हैं? तो क्वेश्चन पूछ सकता है, तो आपका सही जवाब हो जाएगा I M F and World Bank. Next है आपका कुछ रैंक दिया गया है, इसमें भारत की रैंक क्या है इसको देख लेते हैं। तो 40वें नंबर पर भारत है ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में, फोर्थ नंबर पर है फायर पावर इंडेक्स और शेयर मार्केट में। ठीक है, तो दो इंडेक्स में भारत की रैंक 4 है, एक तो फायर पावर इंडेक्स और दूसरा शेयर मार्केट स्ट्रीट में। इन दोनों संस्थाओं में भारत की रैंक 4 है। नेक्स्ट है आपका 7वें नंबर पर क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स, इसमें भारत की रैंक है 7वां। नेक्स्ट है आपका हंगर इंडेक्स में भारत की रैंक है 111। 127वें नंबर पर है Bharat global gender gap index, जो कि विश्व बैंक के द्वारा जारी किया जाता है।
नेक्स्ट है एक सौ इकसठवां प्रश्न, सॉरी एक सौ इकसठवें रैंक पर भारत है प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में। एक सौ छब्बीसवें स्थान पर दो इंडेक्स में है, एक तो पीस इंडेक्स में और दूसरा हैप्पीनेस इंडेक्स में, तो आपको याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं। दूसरा प्रश्न है, हाल ही में स्पेस एक्स के एक्स थ्री मिशन से अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन जाने वाले पहले तुर्की अंतरिक्ष यात्री कौन हैं? तो स्पेस एक्स का मिशन है एक्स थ्री मिशन। इसके अंतर्गत अंतरिक्ष स्टेशन में चार व्यक्ति भेजे जाएंगे, उनमें से एक तुर्की अंतरिक्ष यात्री कौन है, ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए अल्पल अल्पर गेजरावसी। अब देख लेते हैं इसकी व्याख्या। इस एक्स थ्री मिशन यह स्पेस एक्स कंपनी के द्वारा भेजा जा रहा है। स्पेस एक्स का जो रॉकेट है फाल्कन नाइन रॉकेट से एक्स थ्री मिशन लॉन्च किया जाएगा। और यह मिशन कहाँ से लॉन्च किया जाएगा? तो कैनेडी स्पेस सेंटर से लॉन्च किया जाएगा। इसमें चार अंतरिक्ष यात्री को स्टेशन, चार अंतरिक्ष यात्री को अंतरिक्ष में भेजा जाएगा, ठीक है। इसके तहत जो है कहाँ पर भेजा जाएगा? तो स्पेस में एक कमरा होता है जिसे अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन कहते हैं, ठीक है। इसमें जो है चार अंतरिक्ष यात्रियों में से तुर्की का पहला अंतरिक्ष यात्री जा रहा है जिसका नाम है अल्पल अल्पर गेजरावसी, ठीक है, ये आप याद रखेंगे। तो अंतरिक्ष में जाने वाला पहला तुर्की यात्री कौन सा है? आपका सही जवाब हो जाएगा अल्पल अल्पर गेजरावसी, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं आर्टेमिस मिशन। यह जो है नासा का मिशन है और इसके तहत जो है मनुष्य को चांद पर उतारना है और इसमें पहली महिला जाने वाली हैं जिनका नाम है क्रिस्टीना कोच। यह चांद पर जाने वाली पहली महिला बन जाएंगी, जो कि किस मिशन के तहत जाएंगी? तो आर्टेमिस मिशन के द्वारा जाएंगी, जो कि नासा के द्वारा भेजा जाएगा चांद पर। नेक्स्ट है आपका टी वी डी वन। तो टी वी डी वन क्या है? तो यह टेस्ट व्हीकल डेमो वन है। Test test vehicle demo one है जो भी हाल ही में भारत ने चांद पर मनुष्य को भेजने के लिए एक परीक्षण किया था जिसे कहते हैं T V D one test, ठीक है। इसमें जो है भारत द्वारा स्पेस में मनुष्य को भेजा जाएगा, ठीक है। और मिशन कौन सा रहेगा? तो मिशन गगनयान रहेगा। इसके तहत भारत के भारत के वैज्ञानिक जो है अपना भी स्पेस में कमरा बनाने वाले हैं। इसके तहत अभी एक छोटा सा टेस्ट हुआ है, ठीक है, जिसका नाम है T V D one test. Next next देख लेते हैं G SAT twenty Falcon nine G SAT twenty यह क्या है? यह इंटरनेट की सुविधा को बेहतरी सुविधा के लिए अवेलेबल कराने के लिए भारत के द्वारा लॉन्च किया गया था। लेकिन किस रॉकेट से लॉन्च किया गया था? तो फाल्कन नाइन रॉकेट से लॉन्च किया गया था जी सेट ट्वेंटी। नेक्स्ट आपका तेईस अगस्त को अंतर्राष्ट्रीय सॉरी तेईस अगस्त को राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस मनाया जाता है, क्योंकि तेईस अगस्त को दो हज़ार तेईस को चंद्रयान थर्ड चांद के साउथ पोल पर लैंड किया था, इसलिए प्रत्येक वर्ष राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस तेईस अगस्त को मनाया जाएगा।
नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं। तीसरा प्रश्न है, हाल ही में भारत सरकार ने विश्व कल्याण और लैंगिक समानता गठबंधन की घोषणा कहाँ की है? तो भारत सरकार ने विश्व कल्याण और लैंगिक समानता गठबंधन की घोषणा कहाँ पे की है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी, दावोस में। इसकी व्याख्या देख लेते हैं। विश्व कल्याण और लैंगिक समानता गठबंधन की घोषणा कहाँ पर की गई है? तो ये दावोस में की गई है। और किसने घोषणा की है? तो भारत ने की है, क्योंकि अभी जो है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की बैठक कहाँ पे हो रही है? दावोस में हो रही है। कहाँ पे हो रही है? दावोस में की, की गई है। भारत ने, भारत की तरफ से इसमें भाग लिया गया है। तो भारत ने यहीं पर विश्व कल्याण और लैंगिक समानता गठबंधन की घोषणा करने की बात कही है। इसकी घोषणा क्यों की जा रही है? क्योंकि महिलाओं की शिक्षा, उनके स्वास्थ्य, उद्यम और निवेश में बढ़ावा देने के लिए, महिलाओं को निवेश में बढ़ावा देने के लिए, उनकी स्वास्थ्य को बेहतर करने के लिए, उद्यम बनाने के लिए, शिक्षा बेहतर, शिक्षा सुविधा का बेहतर उपलब्ध कराने के लिए विश्व कल्याण और लैंगिक समानता गठबंधन भारत ने शुरू किया है दावोस में, जो कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की बैठक हो रही है दावोस में। ठीक है, यहीं पर जो है भारत ने विश्व कल्याण और आर्थिक समानता गठबंधन करने की घोषणा की है। ठीक है, और किसके लिए है? तो महिलाओं के लिए है। अब नेक्स्ट देख लेते हैं एफ ए ओ यानी फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन। अगर इसकी स्थापना की बात करें तो इसकी स्थापना हुई थी 16 अक्टूबर 1945 को। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? तो रोम इटली में इसका हेडक्वार्टर है। तो एफ ए ओ की स्थापना 1945 में हुई थी और इसका मुख्यालय रोम इटली में है। अभी हाल ही में जो है मत्स्य पालन समिति का उपाध्यक्ष, जो एफ ए ओ के अंतर्गत आता है, मत्स्य पालन समिति का उपाध्यक्ष किसे बनाया गया है? तो भारत को बनाया गया है, ये आप याद रखेंगे। और इसके बाद कुछ महत्वपूर्ण lallantop प्रश्न है, बिग कैट अलायंस का निर्माण किसने किया था? तो भारत ने किया है। तो आपको याद रखना कि भारत जो है किन किन संगठनों का निर्माण किया है। अभी विश्व कल्याण और लैंगिक समानता गठबंधन की घोषणा भारत ने की है। बिग कैट अलायंस इसका भी निर्माण भारत ने किया है। क्यों किया है? क्योंकि शेर, चीता, बाघ, तेंदुआ, इन्हें जो है बिग कैट, बिग कैट कहते हैं। इनके संरक्षण के लिए भारत ने बिग कैट अलायंस का निर्माण किया है। नेक्स्ट देख लेते हैं ग्लोबल बायोफ्यूल अलायंस, इसका भी निर्माण भारत ने किया है, क्योंकि पेट्रोल में 20% एथेनॉल को मिलाना का, मिलाने का लक्ष्य भारत के द्वारा रखा गया है ताकि पर्यावरण प्रदूषण कम हो सके। तो इसके लिए ग्लोबल बायोफ्यूल अलायंस का निर्माण किसने किया है? भारत ने किया है। और कब किया था? तो जी ट्वेंटी का सम्मेलन जब भारत में हो रहा था तो उसी दौरान भारत ने ग्लोबल बायोफ्यूल अलायंस का निर्माण किया था। नेक्स्ट है आपका गुट निरपेक्ष आंदोलन की बैठक कहाँ पे हुई है? कंपाला में, जो कि युगांडा की राजधानी है। चौथा प्रश्न देख लेते हैं। चौथा प्रश्न है, हाल ही में मरणोपरांत पद्म विभूषण 2024 किसे प्रदान करने की घोषणा की गई है? तो मरणोपरांत पद्म विभूषण 2024 में किसे दिया जाएगा? आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए, बिंदेश्वर पाठक जी, बिंदेश्वर पाठक जी को मरणोपरांत पद्म विभूषण पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया जाएगा। अब भारत के पद्म पुरस्कार देख लेते हैं जिनकी घोषणा कब की गई थी, तो उन्नीस सौ चौवन में की गई थी। तो भारत में चार महत्वपूर्ण पद्म पद्म पुरस्कार हैं। पहले नंबर पर आता है भारत रत्न, जो कि उनचासवें क्रम का अब की बार दिया जाएगा कर्पूरी ठाकुर जी को, जो बिहार के पूर्व सीएम थे, ये आपको याद रखना है। इसके बाद आप देख लेते हैं दूसरा पद्म विभूषण, ये पांच लोगों को मिलेगा। मरणोपरांत दिया जा रहा है बिंदेश्वर पाठक जी को, जिन्होंने सुलभ शौचालय का अभियान चलाया था, ठीक है। और इनका भी संबंध कहाँ से है, तो ये भी बिहार के हैं। अभिनेता को दिया जाएगा चिरंजीवी को, जो कि आंध्र प्रदेश के हैं। और पूर्व राष्ट्रपति जिनका नाम है वेंकैया नायडू, ये भी आंध्र प्रदेश के हैं, इन्हें भी पद्म विभूषण दिया जाएगा। वैजयंती माला जी को दिया जाएगा, जो कि भरतनाट्यम से संबंधित है। और पद्मा सुब्रमण्यम जी को दिया जाएगा, ये भी पद्म, ये भी जो है भरतनाट्यम से संबंधित हैं। वैजयंती माला जी और पद्मा सुब्रमण्यम, इन दोनों का संबंध जो है तमिलनाडु से है। और इसके बाद बिंदेश्वर पाठक जी का जो है संबंध बिहार से है। अभिनेता चिरंजीवी का संबंध कहाँ से है, तो इनका संबंध है आंध्र प्रदेश से, तो आपको याद रखना है। अब पूरा पूर्व राष्ट्रपति वेंकैया नायडू जी का, इनका भी संबंध आंध्र प्रदेश से है, तो कहाँ से संबंधित हैं, किस राज्य से, ये भी आपको याद रखना है। और कौन सा पुरस्कार दिया जा रहा है ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं पद्म विभूषण किसे दिया जा रहा है। तो पद्म विभूषण काफ़ी लोगों को दिया गया है, लेकिन कुछ महत्वपूर्ण लोगों को आपको याद रखना है, जैसे रोहन बोपन्ना जो कि टेनिस के प्लेयर हैं, इन्हें दिया जाएगा। जोशना चिनप्पा ये स्क्वैश के खिलाड़ी हैं, इन्हें भी दिया जाएगा। और पार्वती बरुआ जो कि असम की हैं और ये पहली महिला महावत हैं, ठीक है। तो पहली महिला महावत है जो कि हाथी की जो सवारी करते हैं उन्हें महावत कहा जाता है। तो पार्वती बरुआ जी को पद्म विभूषण सम्मान से भी सम्मानित किया जाएगा और ये असम राज्य से हैं। चौथा है पद्मश्री। पद्मश्री दो लोगों को दिया जा रहा है, एक तो फातिमा बीबी जी को, जिनका भी हाल ही में निधन हो गया था, इन्हें जो है मरणोपरांत पद्मश्री दिया जा रहा है। और मिथुन चक्रवर्ती को भी कलाकार के क्षेत्र में पद्मश्री सम्मान दिया गया है। नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं। पांचवा प्रश्न है, अठारहवीं शिक्षा की वार्षिक रिपोर्ट बियॉन्ड बेसिक्स किसने जारी किया है? तो अठारहवीं शिक्षा की वार्षिक रिपोर्ट बियॉन्ड बेसिक्स किसने जारी किया है? आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी, ठीक है, शिक्षा मंत्रालय ने। अब इसके बारे में, सॉरी शिक्षा मंत्रालय नहीं है, एनजीओ प्रथम है। इसका सही जवाब हो जाएगा एनजीओ प्रथम। अब इसके बारे में पूरी व्याख्या देख लेते हैं। ए एस ई आर यानी एनुअल सिचुएशन एजुकेशन रिपोर्ट, यानी शिक्षा की वार्षिक स्थिति रिपोर्ट, यह कौन जारी करता है? तो आपको याद रखना एनजीओ प्रथम। तो शिक्षा की वार्षिक स्थिति रिपोर्ट कौन जारी करता है? एनजीओ प्रथम एनजीओ जारी करता है। और किस क्रम का अब की बार जारी किया है? तो अठारहवीं क्रम का 2023 के लिए जारी किया है। इसमें जो है शीर्षक कौन है? तो शिक्षा की वार्षिक स्थिति रिपोर्ट में शीर्षक है बियॉन्ड बेसिक्स। और अगर बात करें पहली बार जो है शिक्षा की वार्षिक रिपोर्ट कब आई थी, तो 2005 में आई थी। और जारी कौन करता है? तो एनजीओ प्रथम जारी करता है।
इस रिपोर्ट के अनुसार बताया जो है रिपोर्ट को पेश किया जाता है किसके लिए, तो ग्रामीण बच्चों के लिए शिक्षा की वार्षिक स्थिति रिपोर्ट हर साल जो है ग्रामीण बच्चों के लिए पेश की जाती है। तो इसमें बताया गया है कि जो 14 से 18 वर्ष के बच्चे हैं उनका नामांकन 86.8% ग्रामीण क्षेत्रों में हुआ है। ठीक है, तो स्कूलों में 86.8% ना, नामांकन जो है स्कूलों में हुआ है बच्चों का। ठीक है, ये आप याद रखेंगे। और इसमें बताया गया है कि 90% जो युवा हैं उनके पास स्मार्टफोन है। सबसे ज़्यादा जो है युवाओं में लड़कों के पास सबसे ज़्यादा फ़ोन है और लड़कियों के पास कम स्मार्टफोन है। तो ये आपको याद रखना है, सबसे महत्वपूर्ण है। अगर पूछे कि जो है एसर रिपोर्ट कौन जारी करता है तो एनजीओ प्रथम जारी करता है। ठीक है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट देख लेते हैं, छठा प्रश्न है, हाल ही में अरुणाचल प्रदेश के विशिष्ट उत्पादों को जीआई टैग मिला है। तो अरुणाचल प्रदेश के इन सभी महत्वपूर्ण उत्पादों को जीआई टैग दिया गया है। इसके बारे में पूरी व्याख्या देख लेते हैं। जीआई टैग कब आया था? इसका एक्ट था 1999 में। और जीआई टैग किसके द्वारा प्रदान किया जाता है? तो वाणिज्य उद्योग मंत्रालय के द्वारा दिया जाता है। और कितने वर्ष के लिए दिया, दिया जाता है? तो 10 वर्ष के लिए दिया जाता है। पहली बार जीआई टैग मिला था 2004 में दार्जिलिंग की चाय, जो कि वेस्ट बंगाल का है। ठीक है, इसके बाद अरुणाचल प्रदेश के अभी हाल ही में 12 उत्पादों को जीआई टैग मिला है, जिनमें से आपको इन तीन उत्पादों को याद रखना है। ठीक है, दिया तो गया है 12 उत्पादों को, लेकिन तीन महत्वपूर्ण है, इसलिए तीन को आपको याद रखना है। अभी जो है कुछ दिन पहले जो है खजूर को जीआई टैग दिया गया था, तो खजूर जो है ये गुजरात से संबंधित था, तो खजूर का जीआई टैग पाने वाला गुजरात है। चुरपी पनीर, तांगसा वस्त्र और खामची चावल, तो इन तीनों का भी जो है जीआई टैग अरुणाचल प्रदेश को मिला था, ये भी आपको याद रखना है। Namdapha national park, park, Mouling national park, इन ये कहाँ पर हैं? तो ये अरुणाचल प्रदेश में है। और महत्वपूर्ण दर्रे देख लेते हैं, तो बोमडिला दर्रा, दीफू दर्रा, यांगयाप दर्रा, ये कहाँ पर हैं? तो ये अरुणाचल प्रदेश में है। ब्रह्मपुत्र नदी जो है भारत में किस दर्रे से प्रवेश करती है? तो यांगयाप दर्रे से ब्रह्मपुत्र नदी भारत में प्रवेश करती है। अरुणाचल प्रदेश के सीएम कौन है? तो पेमा खांडू जी हैं। सातवां प्रश्न देख लेते हैं, Bharat BrahMos super missile system का निर्यात किसे करेगा? तो Bharat BrahMos super sonic missile system का निर्यात करेगा। आपका सही जवाब हो जाएगा फिलीपींस को। अब इसके बारे में पूरी व्याख्या देख लेते हैं। भारत जो है ब्रह्मोस मिसाइल सिस्टम का निर्यात किस देश को करने वाला है? तो फिलीपींस को करेगा। इसके तहत जो है फिलीपींस भारत को 3.75 मिलियन डॉलर देने वाला है। ठीक है, तो भारत को कितना रुपया मिलेगा? तो 3.75 मिलियन डॉलर मिलने वाला है भारत को। और भारत जो है ब्रह्मोस मिसाइल सिस्टम किसे देगा? फिलीपींस को देगा। अब देख लेते हैं ब्रह्मोस क्या है। तो ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है। इसकी स्पीड कितनी है? तो 2.5 मैक है, यानी ध्वनि से 2.5 मैक तेजी से जो है मिसाइल सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल अपना वार करती है। ठीक है, तो ब्रह्मोस सुपरसोनिक मिसाइल की स्पीड कितनी है? तो 2.5 मैक है।
अगर बात करें ब्रह्मोस मिसाइल का निर्माण किसने किया था, तो भारत और रूस ने मिलकर ब्रह्मोस मिसाइल का निर्माण किया था। ब्रह्मोस मिसाइल जो है किस प्रणाली पर काम करता है, तो फायर एंड फॉरगेट प्रणाली पर ब्रह्मोस मिसाइल काम करता है, यानी दागो और भूल जाओ। नेक्स्ट है, अब देख लेते हैं फिलीपींस की राजधानी का क्या नाम है, तो फिलीपींस की राजधानी का नाम है मनीला, जो कि लुजोन द्वीप पर स्थित है। एडीबी का मुख्यालय यानी एशियन डेवलपमेंट बैंक का मुख्यालय कहाँ पर है, तो यह मनीला में है। और वर्तमान में जो है एडीबी के भारतीय उपाध्यक्ष कौन बनाए गए हैं, तो अशोक लवासा जी बनाए गए हैं। नेक्स्ट देख लेते हैं रेमन मैग्सेसे अवार्ड यह किसे दिया गया है, डॉक्टर रवि कन्नन जी को दिया गया है और ये एक ऑन्कोलॉजिस्ट हैं, ये यानी कि कैंसर विशेषज्ञ हैं। इन्हें अभी हाल ही में रेमन मैग्सेसे पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। प्रथम भारतीय जिसे रेमन मैग्सेसे अवार्ड मिला था तो उनका नाम है विनोबा भावे जी। इन्हें प्रथम सत्याग्रही भी कहते हैं। प्रश्न है, हाल ही में freedom of city of London पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है, तो freedom of the city of London पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है, आपका सही जवाब हो जाएगा अजीत मिश्रा को। अब देख लेते हैं अजीत मिश्रा कौन है, तो freedom of the city of the London पुरस्कार पाने वाले भारतीय मूल के अजीत मिश्रा जी को यह पुरस्कार दिया गया है। ठीक है, तो अजीत मिश्रा लंदन में क्या है, वकील हैं, तो ये आपको याद रखना है। अजीत मिश्रा क्या है, उत्तर सॉरी यूके में वकील हैं, यानी इंग्लैंड में वकील हैं। इन्हें अभी हाल ही में freedom of the city of London पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। ऑप्शन में जावेद अख्तर है, इन्हें जो है Padmapani life time achievement award से सम्मानित किया गया है। ठीक है, अब देख लेते हैं आईसीसी टेस्ट प्लेयर का खिताब किसे मिला है, तो उस्मान ख्वाजा जी को दिया गया है। इसके बाद आईसीसी वनडे प्लेयर किसे मिला है, तो विराट कोहली जी को दिया गया है। आईसीसी टी ट्वेंटी प्लेयर का खिताब किसे दिया गया है, तो सूर्य कुमार यादव जी को दिया गया है। नेक्स्ट देख लेते हैं नौवां प्रश्न है, हाल ही में चौदहवीं अखिल भारतीय पुलिस कमांडो प्रतियोगिता कहाँ प्रारंभ हुई, तो चौदहवीं क्रम की अखिल भारतीय पुलिस कमांडो प्रतियोगिता कहाँ प्रारंभ हुई है, तो आपका सही जवाब हो जाएगा विशाखापत्तनम में। विशाखापत्तनम को बिजार्क भी कहते हैं, क्या कहते हैं, बिजार्क भी कहते हैं। तो अखिल भारतीय पुलिस कमांडो का जो चौदहवां क्रम है इसका आयोजन कहाँ पे प्रारंभ होगा, विशाखापत्तनम में होगा, जो कि अरुणाचल प्रदेश में है। अगर बात करें अखिल भारतीय पुलिस कमांडो की पहली बार जो है प्रतियोगिता कहाँ पर हुई थी, तो 2009 में हुई थी, कहाँ पे, मध्य प्रदेश में हुई थी, इसे आप याद रखेंगे। नेक्स्ट है छवें क्रम का, जो छठे क्रम का खेलो इंडिया यूथ गेम्स यह कहाँ पर आयोजित होगा, तो तमिलनाडु के चार स्थानों पर इसका आयोजन किया जाएगा। कितने स्थानों पर, तो चार स्थानों पर इसका आयोजन किया जाएगा। ठीक है, और बात करें कि खेलो इंडिया यूथ गेम का जो छठे क्रम का है इसका शुभंकर क्या है, तो वीर मंगाई यह इसका शुभंकर रहेगा। अड़तीसवें क्रम का राष्ट्रीय खेल कहाँ पे होगा, तो उत्तराखंड में होगा।
डीजीपी सम्मेलन कहाँ पे अभी हाल ही में हुआ है? तो यह जयपुर राजस्थान में हुआ था। और विंग्स इंडिया का सम्मेलन कहाँ पे किया गया था? तो विंग्स इंडिया का सम्मेलन बेगमपेट एयरपोर्ट हैदराबाद में किया गया था। ठीक है, तो ये चार महत्वपूर्ण लल्लनटॉप प्रश्न भी आपको याद रखना है। आज का आखिरी प्रश्न है, हाल ही में इसरो ने मछुआरों के लिए कौन सा दूसरी पीढ़ी का आपदा चेतावनी प्रेषित विकसित किया है? तो इसरो के द्वारा मछुआरों की मछुआरों की सुरक्षा के लिए दूसरी पीढ़ी का आपदा चेतावनी प्रेषित विकसित किया गया है, जिसका नाम है डी ए टी एस जी। इसके बारे में व्याख्या देख लेते हैं। D A T S G, S G का मतलब होता है सेकंड जनरेशन की पीढ़ी का ये बनाया गया है। ठीक है, और डी ए टी का मतलब होता है डिस्ट्रेस अलर्ट ट्रांसमिशन, यानी कि आपदा के समय मछुआरों के नाव पर अलर्ट भेजना। जैसे कोई समुद्र में कोई तूफान आ जाए या फिर भूकंप सुनामी आ जाए, तो इस प्रकार से जो है मछुआरों की रक्षा करने के लिए इसरो के द्वारा D A T S G second पीढ़ी का विकसित किया गया है। ठीक है, यह जो है दूसरी पीढ़ी का है, किसे किसने विकसित किया है? तो इसरो ने विकसित किया है। अब जैसे कि नाव का कैसे पता लगाया जाएगा कि नाव किस जगह पे है, उसके लिए जो है नाव में नाविक का प्रयोग किया जाएगा। ठीक है, नाविक क्या है? तो नाविक एक जीपीएस ट्रैकर है। इसके माध्यम से यह पता लगाया जाएगा कि कौन सी नाव किस जगह पे है, और अगर वहाँ पे कोई सी कोई भी खतरा होता है तो उसे जो है चेतावनी भेज दिया जाएगा। और उसके लिए जो है मछुआरों के लिए जो है D A T S G system को विकसित किया गया है इसरो के द्वारा। तो ये आप याद रखेंगे। ठीक है, तो स्टूडेंट अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। कल फिर मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए आप सभी को प्यारा सा जय हिंद, जय भारत।